हम oral cancer की अगर बात करें तो उसका क्योर है या फिर इंडिया में ट्रीटमेंट है उसका कुछ? कैसे क्यों होते हैं? सबसे पहला रीजन तो यही है कि भाई oral cancer क्यों होते हैं इतने?
ओरल कैंसर्स बहुत तरह के होते हैं और मोस्टली आप कोई भी ऐसी गड़बड़ काम कर रहे हैं, हैबिट आपकी है कोई, जैसे कि स्मोकिंग, टोबैको च्यूइंग, सिगरेट, बीड़ी, हुक्का, इन सबसे जो भी धुआं जनरेट होता है वो अंदर आपके लंग्स में भी कर रहा है, आपके ईसोफेगस में भी कर रहा है और आपके मुंह से जा रहा है वो। तो जो भी मुंह से जा रहा है, इवन सुपारी वगैरह जो है, इन सब में एसिड रिलीज होता है, तो कॉन्स्टेंटली एक स्टिमुलस वो बॉडी को दे रहे हैं जिसकी वजह से वहाँ पे बनना शुरू होता है। स्टार्टिंग स्टेज में उसको हम लोग ल्यूकोप्लेकिया कहते हैं, जो एक वाइट सी या मार्जिनल ग्रेइश सी लाइन बनने लगती है गाल की खाल में, या जहाँ पर भी लोग जैसे यहाँ पर तंबाकू रख के कभी यहाँ रखते हैं तो वो एरिया पहले ख़राब होने लगता है। वहाँ पर जो म्यूकोसा है, जो मुलायम खाल है, वो गलने लगती है। धीरे धीरे वो गलते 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 बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, क्योंकि बॉडी उसको ट्राई कर रही है, बट वहाँ पर सेल्स अब बिगड़ जाते हैं। वो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ जो है वो कैंसर या ट्यूमर बन जाती है। तो कई बार डेंचर्स की वजह से भी होता है ये, जो डेंचर्स इल फिटिंग होते हैं, जो कि प्रॉपर मुंह में फिट नहीं हो रहे हैं, मगर पेशेंट को आदत पड़ी हुई है कि वही पहन के वो खा रहा है और कॉन्स्टेंटली एक छाला उसी के ऊपर रगड़ खा रहा है जिसके ऊपर डेंचर अटक रहा है, और वो छाला बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बट पेशेंट उसको ध्यान नहीं देता, तो वही कैंसरस एक ग्रोथ बनने लगती है।
okay. okay.
कुछ जो कैंसर्स, जो ट्यूमर्स होते हैं, उनको एक्साइज कर दिया जाता है।
हम्म
एक्साइज मतलब कि उनको वहीं से कट कर दिया जाता है सर्जिकली।
ओके।
कई बार उनकी रेडियोथेरेपी होती है, कई बार टंग तक कट करनी पड़ती है, पूरी टंग निकाल दी जाती है, आधी टंग निकाल दी जाती है। तो depending on the degree of the cancer treatment किए जाते हैं। कीमोथेरेपी होती है, दवाइयों से होते हैं, <laughs> सब तरह के ट्रीटमेंट।
मैम ये तो बहुत ख़तरनाक चीज़ है, आ, लेकिन उन लोगों को ये बहुत समझना पड़ेगा जो लोग भी टोबैको खाते हैं, कंज्यूम करते हैं या फिर कोई भी ऐसी चीज़ खाते हैं जिसकी वजह से कैंसर हो सकता है या होते हैं, तो उनके लिए कोई मैसेज होगा आपका? कोई मैसेज देना चाहेंगे प्लीज़ आप?
बिल्कुल मैसेज है। आ, मेरा मैसेज यंग जनरेशन के लिए यही रहेगा कि say no, say no to any such thing जिससे आपको ज़रा भी खतरा है आपके मुंह के लिए या even for any body part. आपको अगर पता है कि oral cancer का सिगरेट्स के ऊपर निशान बना रहता है, उस पर पूरी पिक्चर बनी रहती है, oral cancer हो जाता है या लंग कैंसर हो जाता है, तो वो आपकी इंफॉर्मेशन है जिसको आपको समझना है। अगर आप cigarette smoking just for fun कर रहे हैं तो बिल्कुल बिल्कुल बंद कर दीजिए और ऐसी कंपनी से दूर रहिए जहाँ पर भी आपको ऐसा आ, करने के लिए वो लोग मजबूर करते हैं। तो I would say कि say no at the first chance only and stay away from all such smoking and all such habits.
Brush को कहाँ रखना चाहिए? मैंने ऐसा सुना कि वॉशरूम में अगर रखने से ना टॉयलेट फ्लशिंग के टाइम पे कुछ पार्टिकल्स ब्रश में आ जाते हैं, जिससे बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं काफ़ी। तो ब्रश को कहाँ रखें और कितने दिन बाद हम चेंज करना चाहिए हमें ब्रश? साल साल भर यूज़ करते रहते हैं हम एक ही ब्रश को।
ब्रश को आप वॉशरूम में कैबिनेट के अंदर रख सकते हैं ताकि डायरेक्ट जो भी फ्लशिंग से पार्टिकल्स आ रहे हैं उनसे अवॉइड कर सकें। नहीं तो कैप्स भी आती हैं ब्रश की जिनको आप कवर कर सकते हैं। एंड इफ़ पॉसिबल छः फीट की दूरी पे अगर रख सकते हैं तो दैट इज़ ऑल्सो एक्सेप्टेबल. बाकी ब्रशिंग कैसे कर रहे हैं आप उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका ब्रश कितना चलता है। ऑन एन एवरेज दो ढाई महीने से ज़्यादा नहीं चलता है। कुछ लोग का ब्रिसल्स जब बिल्कुल मुड़ जाते हैं, गंदे दिखने लगते हैं, तब वो चेंज करते हैं, तो उससे ज़्यादा हार्म हो रहा होता है, उनके दांतों पे वो घिस रहे होते हैं, वो नहीं होना चाहिए। तो आपको अराउंड टू टू एंड हाफ मंथ्स में ब्रश को चेंज करना चाहिए। एक और चीज़, अगर आपको कोल्ड कॉफ, थ्रोट इन्फेक्शन होके चुका है, उस समय के बाद आप अपना ब्रश चेंज कर दीजिए,
ओके।
क्योंकि आपने जो भी ब्रश किया ड्यूरिंग योर इन्फेक्शन तो it gets loaded with bacteria, ठीक है, तो आप वो चेंज कर लेंगे तो आपका बेटर रहेगा। सेकेंडली, आप जब जहाँ पे सब फैमिली वाले इकट्ठे ब्रशेस रखते हैं या कपल्स साथ में रखते हैं, अगर आपको इन्फेक्शन है तो आप अपना ब्रश अलग रखिए ताकि उसको दूसरे को इन्फेक्शन ना हो, उससे चांसेस।